हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है दीपंकर और आप सभी को स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम एक विजुअल बेसिक एप्लीकेशन को Arduino के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा एक एप्लीकेशन है जिसको मैंने विजुअल स्टूडियो दो हज़ार दस वर्जन में बनाया है और इधर आप देख सकते हैं मेरा जो Arduino board है वो यू एस बी केबल से लैपटॉप से कनेक्ट है। तो मैंने इधर दो से थर्टीन तक जितने सारे डिजिटल पिन हैं उसको मैंने आउटपुट में सेट किया और सब पिन में एक एक करके एल ई डी मैंने ब्रेडबोर्ड पे लगा दिया। और इधर मैंने एक सिंपल सा एक एप्लीकेशन बनाया जिसमें आप देख सकते हैं टोटल बारह बटन है और एक ऑफ करने का बटन है। ये जो बटन है इसको प्रेस करने से सब एल ई डी एक साथ ऑफ हो जाएगा। तो देखते हैं ये कैसे काम करता है। और पहले आप देख सकते हैं सिलेक्ट कॉम पोर्ट, मतलब जो कॉम पोर्ट आपको Arduino प्लगइन करने के बाद आपके कंप्यूटर में असाइन होता है वो पोर्ट आपको इधर सिलेक्ट करना है। मेरे लिए कॉम पोर्ट थ्री है। मैंने इधर एक कॉम्बो बॉक्स लगाया है, वो जो भी नंबर असाइन होगा मैं उसको सिलेक्ट करके बोर्ड के साथ कनेक्ट कर सकता हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे काम करते हैं। जब मैं एक नंबर बटन को क्लिक किया, इधर एक नंबर जो एल ई डी है वो ग्लो हो चुका है। फिर से मैं इसको क्लिक करूँगा तो एल ई डी बंद हो जाएगा। मतलब एक एक बटन से आप दो तरह की काम कर सकते हैं, ऑन और ऑफ, टगल स्विच। ठीक है, ये देखिए एक्चुअली दो नंबर जो एल ई डी है फ्लैशर एल ई डी है। सारी एल ई डी ग्लो हो चुका है, इसको मैंने बंद कर दिया। बहुत सिंपल सा एक प्रोजेक्ट है, मतलब ये Arduino और विजुअल बेसिक का प्रोग्राम का सीरियल कम्युनिकेशन का एक बेसिक प्रोजेक्ट है। तो चलिए समझते हैं इसका कोड और उसके साथ साथ Arduino के अंदर जो मैंने कोड डाला है उसको भी देख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है इस प्रोजेक्ट का Arduino sketch. आप देख सकते हैं इधर मैंने एक एल ई डी स्टेट नाम का एक वेरिएबल क्रिएट किया जो कि इंटीजर टाइप वेरिएबल है, और इस वेरिएबल को मैंने इनिशियली हाई पे सेट किया। मैंने दो से थर्टीन तक वेरिएबल ऐसे हाई में सेट करके रखा है। ये वेरिएबल एक्चुअली टॉगल स्विचिंग का काम में आता है। तो आप देख सकते हैं वॉइड सेटअप फंक्शन में मैंने सीरियल डॉट बिगिन को nine six zero zero baud rate में सेट किया और उसके बाद मैं दो से थर्टीन तक जो डिजिटल पिन है सबको मैंने आउटपुट में सेट कर दिया। मैंने दो पिन को स्किप किया, वो है ज़ीरो और वन। एक्चुअली वो ज़ीरो और वन जो पिन है ना वो सीरियल कम्युनिकेशन के लिए यूज़ होता है, इस इसलिए मैंने वो दो पिन को स्किप करके बाकी जितने सारे डिजिटल पिन है सबको मैंने आउटपुट में सेट कर दिया।
तो अब है void loop function. Loop function के अंदर आप देख सकते हैं जब सीरियल पोर्ट अवेलेबल होगा तब जो रीड होगा सीरियल पोर्ट से वो मैंने एक अमित नाम का एक कैरेक्टर टाइप वेरिएबल है जिसमें हम स्टोर कर रहे हैं। तो अगर मतलब अमित वेरिएबल में ए कैरेक्टर रिसीव होगा तो मतलब एलईडी स्टेट थर्टीन जो कि इनिशियली हाई है उसको not L E D state thirteen, मतलब अगर वो हाई है तो उसको not high कर देगा, मतलब लो कर देगा। अगर लो है तो उसको not low कर मतलब हाई कर देगा। यही टॉगल स्विचिंग का फंडा है। और वही एलईडी स्टेट को मैंने इधर जो डिजिटल राइट Arduino का इनबिल्ट फंक्शन है उसके पैरामीटर में पास कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसे मैंने बाकी डिजिटल पिन को सेट कर दिया। और लास्ट में आप देख सकते हैं एम, जब एम मिलेगा तो सारा एलईडी का स्टेट लो कर देगा, या फिर एन मिलेगा तो सारा एलईडी का वैल्यू है उसको लो कर देगा, मतलब सारे एलईडी एक साथ बंद हो जाएगा। तो ये था इसका Arduino का स्केच, बहुत सिंपल स्केच है। अब चलते हैं विजुअल बेसिक एप्लीकेशन की तरफ। तो आप देख सकते हैं ये है मेरा विजुअल बेसिक का एप्लीकेशन। मैंने एक फॉर्म लिया, उसमें पहले मैंने एक कॉम्बो बॉक्स लिया जिसमें आप जो Arduino का कम्युनिकेशन पोर्ट है, सीरियल पोर्ट जो है, उसको पहले आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद ये जो आ, बटन आप देख रहे हैं, टोटल बारह बटन है, सब बटन में मैंने एक एक करके कमांड सेट कर दिया और एक कॉमन बटन है जो प्रेस करने में सब एलईडी एक साथ बंद हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसके कोड को। तो आप पहले देख सकते हैं मैंने import system dot I O dot ports, ये दो लाइनें एक्चुअली क्या होता है, आप जब आ, कुछ इनपुट आउटपुट का काम करेंगे एप्लीकेशन के साथ तो आपको ये दोनों इंपुट करना पड़ेगा। तो मेरा प्रोजेक्ट में आप देख सकते हैं सीरियल पोर्ट नाम का मैंने एक कंपोनेंट लिया जो मुझे ये वाला टूल बॉक्स में मिला। तो इसके लिए मैंने ये दोनों लाइब्रेरी कॉल किया, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं जब फॉर्म वन डिस्पोज, मतलब अगर मैं इस फॉर्म को क्लोज कर दूंगा या फिर ऑफ कर दूंगा तब क्या करेगा वो, पहले सीरियल पोर्ट जो ओपन है, मतलब प्रोजेक्ट में अगर सीरियल पोर्ट काम करते वक्त वो ओपन है उसको क्लोज कर देगा पहले, उसके बाद एप्लीकेशन को एंड करेगा, मतलब क्लोज करेगा। और फॉर्म लोड, फॉर्म जब लोड होगा, फॉर्म लोड में मैंने क्या रखा है, combo box one dot text equal to com three. मैंने ये मैंने इसलिए करके रखा, मेरे लिए तो एक कॉम थ्री मिलता है मुझे एस एन में, मतलब मैं जब Arduino को कनेक्ट करता हूँ तो मुझे कॉम थ्री मिलता है, इसलिए मैंने बार बार मुझे वो पोर्ट सिलेक्ट करना ना पड़े, इसलिए मैंने इधर डायरेक्टली कॉम थ्री लिख दिया, ठीक है। उसके बाद इधर एक फंक्शन कॉल हो रहा है जिसका नेम है कॉन्फ़िग सीरियल कनेक्शन। ये फंक्शन मैंने लास्ट में डिफाइन किया, आप देख सकते हैं। ये क्या करता है, ये जो सीरियल कम्युनिकेशन का जो कॉन्फ़िगरेशन है उसको कॉल करता है। सीरियल कम्युनिकेशन का जो मैंने ब्रॉड रेट उधर आर्डिनो में सेट किया वो भी नाइन सिक्स जीरो जीरो था, इधर भी मैंने नाइन सिक्स जीरो जीरो रखा है। आपका ब्रॉड रेट दोनों तरफ से सेम रहना चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं इधर serial port one dot port name, मैंने combo box one dot selected item, मतलब कॉम्बो बॉक्स वन में जो पोर्ट मैंने सिलेक्ट किया वो इसमें असाइन हो जाएगा। उसके बाद सब बटन में आप देख सकते हैं, जब इस बटन को मैंने क्लिक करूंगा तो serial port one dot write L, तो ये कैप्स एल को भेज देगा सीरियल कम्युनिकेशन के थ्रू। तो ऐसे मैंने सब बटन में एक एक करके कैरेक्टर जो मैंने आर्डिनो में डिफाइन किया था वो कैरेक्टर मैंने एक एक करके सब बटन में डाल दिया। तो इधर combo box one dot selected item change, जब कॉम्बो बॉक्स में आइटम चेंज होगा तो क्या करेगा, सीरियल पोर्ट वन को पहले क्लोज करेगा, उसके बाद कॉन्फ़िग सीरियल कनेक्शन मतलब ए वाला कॉन्फ़िगरेशन को फिर से कॉल करेगा, क्योंकि उस टाइम आपका जो पोर्ट नंबर है वो तो चेंज हो रहा है, इसलिए उसको फिर से कॉल करके वो फिर से सेट कर देगा। तो ये था इसका बेसिक कोड, बहुत सिंपल सा कोड है। आ, तो आप इस प्रोजेक्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं, इसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आपको एक कॉमन जिप फाइल मिलेगा जिसमें जिसमें आपको ये वाला विजुअल स्टूडियो का सोर्स कोड और आर्डिनो का स्केच एक साथ सब एक फोल्डर के अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मैं जब नया नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको पहले नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।